जो लिखा है वही मैं उसी पे रहूँगा बेटा। मैंने लिखा है dy dx के पास वाले, समझ में आया आपको? dy dx के पास वाले y को t मानने को बोला है मैंने। अब देख मेरे भाई जरा ध्यान से देख, ये dy dx है, दिख रहा है? ये dy dx के साथ वाला है, ये साथ वाला है, ये पास वाला है। अरे वो साथ वाला है, ये पास वाला है। मैंने कहा पास वाले को t मानना है, साथ वाले को नहीं बोला। अरे पास वाला, पास वाला, इतनी बारीक बात रखनी है, पास वाले को टी, साथ वाले को नहीं, पास वाले को टी मानना है। ये बात आपको समझनी पड़ेगी कि जो साथ होता है वो पास होता है, जरूरी नहीं, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये कि ये पास वाला है। अब अपने पास वाला कौन है? वन अपॉन वाई की पावर फाइव, इसको टी माना है। जैसे आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे माइनस पांच वाई की पावर छह, फिर y का d by d x is equal to में d t by d x. अब आप क्या करोगे, इसे लिखोगे वन अपॉन वाई की power six d by d x is equal to में माइनस का एक बटा पांच into d t by d x, ऐसा लिखोगे और आपको दिखेगा ये दिख रहा है। अब आप इसको समझाओ कि जैसे ही आप इसको देखोगे आपको लगा अरे यार ये क्या, इसकी जगह तो ये रिमूव करके ये लिख दो one by five d t by d x. अब आपने ये लिखा प्लस, लेकिन इसे आप टी मान चुके हो तो यहां हो जाएगा t by x is equal to x square. सोचो, और जैसे ऐसा होगा मैं इसे लिखूंगा d t by d x minus का five by x t is equal to minus का पांच एक्स स्क्वायर, और फिर मेरे को पता चला ये बन गई एल डी ई, और एल डी बनती ही पहला काम हो गया इफ ई की पावर में minus five by x d x, इधर हो जाएगा ई की पावर माइनस का पांच एल एन एक्स, इसका मतलब एक्स की पावर माइनस फाइव, इसका इफ आ गया। सेकेंड काम होगा नीचे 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 देखो, है ना। अच्छा कहानी को देखा आपने, अब मेरे को एक और चीज पे भी जानना है, ठीक है। डीएक्स का तो यूज यहां हो गया भाई, डीएक्स यहां यूज कर लिया, डीटी का यूज यहां होगा, डीटी की वजह से यहां लिखूंगा t if is equal to में इंटीग्रेशन में क्या चलेगा, इंटीग्रेशन में चलेगा क्यू इफ माइनस का पांच एक्स स्क्वायर इंटू एक्स की पावर माइनस पांच डॉट डी एक्स। तो अपने को पता चल गया माइनस का पांच बार आ गया, एक्स की पावर माइनस तीन का इंटीग्रेशन एक्स की power minus two by minus two plus c. आगे तो आप कर लोगे, सही है ना। हाँ पूरा खेल है खेल। अब आपको पता चल गया होगा बड्डी को कैसे सॉल्व करना है। I expect कि आप में से कई लोगों का दिमाग चला होगा कि हाँ बर्नौली DIFFERENTIAL EQUATION में भी क्वेश्चन ऐसे डील करने हैं मेरे दोस्त, हो जाएगा। हम्म, ठीक है, सेम वे अगर अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो one minus x square into d by d x plus x y is equal to x y square. ठीक है, किसी ने क्वेश्चन में दिया है, सॉल्व करो। पहला काम करेंगे d by d x plus में कितना x upon one minus x square into y, और यहां पे लिखेंगे x upon one minus x square into y का स्क्वायर। लेकिन क्योंकि कहानी में दो दो वाई दिख रहे हैं, ठीक है, दो दो वाई दिख रहे हैं, तो अपने पास में एक ही चॉइस है भाई, y की बड़ी डिग्री से डिवाइड करो। Y की बड़ी डिग्री कौन है, वाई स्क्वायर है, वाई स्क्वायर से डिवाइड करते one upon y square d by d x दिखेगा, ठीक है ना, और यहां दिखेगा one upon y into x upon one minus x square is equal to में x upon one minus x square. फिर पास वाला कौन है, वन अपॉन वाई, उसे आप टी मानोगे, माइनस का one upon y square dot d by d x बराबर में d t by d x होगा, सही है। तो आप इसकी जगह लिखोगे माइनस का d t by d x, है ना, और इसकी जगह लिखोगे t into x upon one minus x square is equal to में x upon one minus x square. फिर आप लिखोगे इसे d t by d x, ठीक है, minus x upon one minus x square into t is equal to minus x upon one minus x square, ऐसे लिखोगे। फिर आप लिखोगे पहला काम इंटीग्रेटिंग फैक्टर, इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो जाएगा e की power minus x upon one minus x square dot d x, सही है, और माइनस का टू एक्स डी एक्स बराबर डी टी, तो माइनस का एक्स डी एक्स बराबर डी टी बाई टू, तो ई की पावर हाफ, ई की power half L N one minus x square, सही है। तो आपका आंसर हो जाएगा under root one minus x square. फिर सेकंड जॉब पे जाओगे, सेकंड है y if one minus x square is equal to में x upon one minus x square into under the root of one minus x square, right है, और इसका आंसर नीचे वाला हो जाएगा माइनस के साथ प्लस सी। लो भाई, ठीक है, एक और क्वेश्चन मैंने आपके लिए कर दिया। यस एग्जैक्टली, ठीक है। अब ये दो बर्नौली के क्वेश्चन हो गए, इसे हटा लो आप, ठीक है। ये ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है, अभी इसमें बहुत सारे किंतु परंतु बाकी है, उनके ऊपर जल्दी जल्दी चलते हैं, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें से अभी तक कुछ तो मैं सही चला रहा था, कुछ के लिए आप थोड़ा सा भी परेशान हुए तो मैं थोड़ा बाहर आ गया, ठीक है ना। अब मैं वापस एक दो क्वेश्चंस जो बहुत ही ज्यादा जरूरी है उनको करवा देता हूं, ठीक है, जिनसे क्या होगा ना, थोड़ा आप सेटल हो जाओगे, राइट। अगले क्वेश्चन में ध्यान से देखना, कई बार है ना आपको आपको DIFFERENTIAL EQUATION में ऐसे क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन में पूछ रहा है सामने वाला कि जनरल सॉल्यूशन ऑफ e की पावर x इंटू में x plus one dot d x plus y e की power y minus x e की power x dot d y बराबर जीरो।
ठीक है? हाँ ये बहुत ज़रूरी क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी क्वेश्चन है। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है ना, हाँ अभी करते हैं बनने, उसके ऊपर बात करूँगा आशीष, है ना? फटाफट से आ जाओ आप जरा। इस क्वेश्चन के अंदर अगर आपकी नज़र पड़ रही हो ना, तो इसमें दो चीज़ें हैं जो कि बहुत ही कनेक्टेड है, कनेक्टेड। और वो पता है क्या है, अभी आपको नहीं स्ट्राइक करेगा, लेकिन आपका अनुभव होना ही चाहिए ऐसे क्वेश्चंस को लेकर के। जब आपसे कुछ ना हो रहा तो आप ये समझना। इसमें एक पॉइंट है x इंटू ई की पावर x। आप में से कई लोगों को अगर इंटीग्रेशन याद हो तो उसके दौरान मैंने एक बात बोली थी कि इंटीग्रेशन में कि कहानी में कभी भी x इंटू ई की पावर x होना तो उसे t ज़रूर मानना चाहिए। आपकी कहानी में अगर कभी भी x इंटू ई की पावर, मैंने x भी नहीं बोला था, मैंने कहा e की पावर sin x भी हो तो भी चलेगा, sin x into e की पावर x है तो भी चलेगा, x इंटू ई की पावर x है तो भी चलेगा। अगर ये है तो आप उसको t मानने की प्राथमिकता देना। अगर किसी भी बच्चे ने इसे t माना तो उसे पता होना चाहिए जब वो u डॉट v लगाएगा तो x साइलेंट e की पावर x, e की पावर x साइलेंट x का वन डॉट dx बराबर dt हो जाएगा, राइट है। और अगर ऐसा है तो आपको पता होगा e की पावर x कॉमन आ जाएगा, x plus one dot d x बराबर dt हो जाएगा। और अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो यहाँ पे ये दोनों मौजूद है। इसका मतलब इसके बाद में कोई भी समझदार बच्चा इसकी जगह लिखेगा dt, ठीक है, प्लस इसको लिखेगा y e की power y minus t into d y equal to zero. और फिर समझदार बच्चा ये भी सोचेगा कि इसे dt by D Y ही लिख दूँ, प्लस में y e की power y minus t equal to zero कर देते हैं। फिर बस आपको सिर्फ़ ये सोचना है, सिर्फ़ ये सोचना है, सिर्फ़ ये सोचना है कि मेरे को dt by dy के पास किसे बैठाना है, dt by dy के पास बैठाना किसे है, ठीक है। तो मैं आपको याद दिलाता हूँ, गरीब बच्चे के लिए मैंने बताया था कि यहाँ t होना बेटा तो पास में उसी को बैठाना। तो यहाँ से पहला काम निकलेगा आपका if, if की वैल्यू आ जाएगी e की पावर माइनस एक्स, आप देख के समझ जाओगे। सेकंड आपको पता है, अब देखो कहानी में ऊपर dt है ना, ऊपर dt है तो t if, t e की power minus x is equal to में इंटीग्रेशन में y, अच्छा देखो अब यहाँ पे मेरे से गलती होगी, नीचे dy है, नीचे dy है तो e की पावर माइनस एक्स नहीं आकर के e की पावर y आएगा, सही है। अच्छा यहाँ पर भी e की पावर y आएगा, किसी ने चेक किया क्या? नहीं किया, पता ही नहीं, ठीक है। Y इंटू, अब देखो e की पावर y है ही हमारे पास में, और हमारा if भी e की पावर माइनस y है डॉट dy, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएँगे, और आंसर में y square by two plus c. अब आप आगे तो आप निकाल लोगे। तो ऐसे क्वेश्चंस भी होंगे जिनमें आपको किसी फ़ंक्शन को t मान करके उसका सब्स्टिट्यूट रखना है। देखो बार बार याद दिलाता हूँ, ये जो होता है ना, ये e की पावर p के नीचे यूज़ होता है, ये जो होता है ना, ये ये यहाँ बनाता है। अगर ऊपर dt है तो यहाँ dt होगा, यहाँ dx है तो यहाँ x होगा, यहाँ dy है तो यहाँ y होगा, ऐसे। कोई नेगेटिव रह गया? <clears throat> नहीं रहना तो नहीं चाहिए, बराबर है आई थिंक। हाँ अच्छा ये इधर, ये माइनस इधर जाने में रह गया है, ओके है ना। चलो आगे बढ़ो आप। तो देखो अब आप में से किसी ने एक सीखा कि अच्छा किसी को टी भी मानना पड़ता है क्या, है ना, तो उनको मतलब कंफर्म कर रहा हूं कि हाँ टी मानने के लिए मैं एक और चीज सिखा रहा हूं, वो देखो आप जरा जल्दी से, ठीक है। उस ये क्वेश्चन का इंतजार कई जगह पे रहता है। जनरल सॉल्यूशन ऑफ, ठीक है, वाई डैश प्लस में दे रखा है वाई फाई डैश एक्स, ठीक है, प्लस में नहीं माइनस में phi x into phi dash x equal to zero, right है। <clears throat> अब मजेदार चीज आ गई वापस। अब जरा समझना अगला चीज क्या है। अगला चीज है बहुत काम का। अब देखो यहां पे देखा जाए ना तो y में भी डैश है और फाइव फाइव में भी डैश है, दोनों में डैश है। और देखो कई बार जब चीजें नहीं सुलझ रही होती है ना तो सोचने का एक तरीका यह भी रखना है जो मैंने अभी इसमें सिखाया कि क्या आपने किसी को किसी का डेरिवेटिव देखा क्या। तो जैसे मैं इसको देख के पहचानता हूं कि यार इसका डेरिवेटिव यहां मौजूद है और इसको टी मानना समझदारी है, वैसे मैं जानता हूं कि इसका डेरिवेटिव इसके बाजू में ही मौजूद है। तो अगर मैंने फाइव एक्स को टी माना तो phi dash x dot d x बराबर डी टी होगा, माने इसकी जगह मैं d t by d x लिखता हूं, सही है। तो मुझे यहां दिख रहा है टी इंटू में d t by d x is equal to zero. अच्छा यहां पर भी मुझे दिख रहा है y into d t by d x और ये वाई डैश दिख ही रहा है, ठीक है। अब वाई डैश खुद को डिक्लेयर करना चाहता है, वाई डैश को लेकर के स्टूडेंट हैरान है कि वो dy by D x बोले या dy by D T बोले। इस जगह आप इस दुविधा में फंस सकते हो कि सर मैं क्लिक नहीं कर पा रहा था कि अब मैं वाई डैश को क्या लिखूं। ऑब्वियस ही बात है dy by D x, सोचने की क्या जगह है। हाँ सर अब ऐसा करते हैं तो dx कॉमन लेकर के हटा देते हैं ना, तो सर मुझे तो दिखेगा dy y minus t d t दिख जाएगा और फिर मैं लिख दूंगा dy by d t plus y is equal to t. और सर यहां से मैं इंटीग्रेशन में चला जाऊंगा। पहला काम इफ ई की पावर, अब ध्यान डी टी है ना, ई की पावर टी, दूसरा ऊपर dy है ना, y e की power t is equal to मैं q की जगह t e की पावर t dt, इसका मतलब यहां हो जाएगा e की power t t minus one plus c, काम खत्म। सर मेरा बहुत टाइम वेस्ट कर दिया था इस क्वेश्चन ने, ठीक है। आप में से कई स्टूडेंट्स को ये सारे क्वेश्चंस की जरूरत थी, ठीक है, इन सभी क्वेश्चंस की बेहद जरूरत थी कि अरे वाह इन सब क्वेश्चंस की, क्योंकि ना जब भी आप इन रास्तों से गुजरोगे ना तो आपको ये सारे क्वेश्चंस होंगे ना वो टांग अड़ाएंगे अड़ाएंगे, ठीक है, ठीक है। अगला फाइंड Equation of all curves, ठीक है, दैट विल कट, ठीक है, each member of each member of family of curves x square plus y square minus 2cx is equal to 0 at right angle. Question क्या कह रहे हैं कि ये एक सर्कल है, इस सर्कल से हमेशा ऑर्थोगोनल जाने वाला कर्वेचर क्या होगा, उसकी इक्वेशन बताओ, उसकी इक्वेशन बताओ। तो हमारा पहला काम क्या होगा, अगर कभी भी किसी भी कर्व के परपेंडिकुलर नए कर्व की इक्वेशन पता करनी हो जो हमेशा उससे परपेंडिकुलर रहे, ठीक है, तो पता कैसे करते हैं, हमें कैसे पता चलेगा इस कर्व के हमेशा परपेंडिकुलर कौन है, इस कर्व से हमेशा ऑर्थोगोनल कौन है, मुझे क्या पता, ठीक है। तो तरीका क्या होता है, make differential equation of given curve. आप खुद समझ जाओगे, देखना। सबसे पहला काम, जो भी आपका कर्वेचर उसकी DIFFERENTIAL EQUATION बनाओ। आपको पता होना चाहिए x square minus y square plus में two c x is equal to zero में जो सी है एक आर्बिट्रेरी है, एक आर्बिट्रेरी का मतलब एक बार डिफरेंशिएशन टू एक्स प्लस में two y d y by d x, d y by d x ही लिख भाई, ठीक है, d y by d x और माइनस का टू सी इक्वल टू जीरो, इसका मतलब x plus y d y by d x minus c बराबर जीरो। क्या ये DIFFERENTIAL EQUATION है? नहीं है। तो यहां से सी की वैल्यू मंगाओ, सी की वैल्यू आ जाएगी x square plus y square upon two x, ये यहां पुट कर दो, x plus y d y by d x, ठीक है, माइनस में x square plus y square upon two x is equal to zero. लसप ले लो जल्दी से, लसप लेते ही यहाँ हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर गया तो एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो यहां से बच जाएगा x square minus y square, x square minus y square upon two x is equal to में माइनस का y d y by d x, ऐसा, हम्म, ऐसा। ये आपकी DIFFERENTIAL EQUATION तैयार है। DIFFERENTIAL EQUATION बनाते ही अब सेकंड काम, फॉर ऑर्थोगोनल कर्व, अगर आपको नया कर्व जो इसके परपेंडिकुलर निकालना है तो थोड़ा दिमाग का यूज करना, m one m two is equal to minus one का प्रयोग कर रहा हूं, इसलिए जहां जहां भी dy by D x है वहां वहां minus d x upon d y लगा रहा हूं। एम वन की जगह माइनस का वन अपॉन एम लिख रहा हूं, माने मैं dy by D x की जगह लिख रहा हूं x square minus x square minus y square upon two x is equal to minus का वाई इंटू माइनस का d x by d y, और ये मेरे को वापस दूसरे रास्ते ले जाएगा। माने मैं अच्छा खासा यूं गया, अचानक से टर्न करके इधर से निकल गया।
सही है। अच्छा जैसे ये देखा जाए तो इसका क्या केस होगा, अब इसका केस ढूंढो, इसका केस कैसे होगा, है ना, dx by dy कैसे निकाला यार, सारा खेल को बहुत बारीकी से देखना पड़ता है। यहां से कितना हो जाएगा, x square dy minus y square dy is equal to में two x y d x, ऐसा। हाँ एक second, x square dy y square dy, एक का काम तो बन गया। इसको लिख सकते हैं यहीं पे ही, शायद कई बच्चे मेरे को राय दे सकते हैं, यहां से सीधा बाहर आ सकते हैं क्या? देखो जल्दी से, जल्दी से बताओ। होमोजीनियस लिखूं, होमोजीनियस में खेल जाऊं, होमोजीनियस में हो जाएगा क्या? बैठ तो जाएगा, वैसे होमोजीनियस में हो जाएगा। वैसे फिर भी मैं आपको यहां तक मैं, मैं बताऊं, यहां से रास्ता था, अब मेरे को निकाल के ले आते तो यहां से रास्ता था, खैर कोई नहीं, आपको होमोजीनियस दिख रहा है तो मैं dx बाई dy से चलता हूं। dx by dy is equal to में x square minus y square upon two x y. अब मैं पूरी कहानी में वाई स्क्वायर का भाग लगा रहा हूं, x square by y square minus one upon में two y by x, two x by y, two x by y, ठीक है ना, v plus x, यहां गड़बड़ हो जाएगी, v plus मैंने क्या लेना है, x बाई y को v लूंगा, ठीक है ना, तो x is equal to v y होगा, तो dx बाय x का differentiation dx by dy, dx by dy is equal to v, y का y का रेस्पेक्ट में वन, फिर y, v का dv by dy, अब ठीक है ना, हमने ये गलती करा था, y dv by dy is equal to में x by y की जगह आप लिख दोगे कितना, x by y की जगह लिख दोगे v square minus one upon two v, right है। यहां से आप कर लोगे आप, है ना, यहां से मिल जाएगा, ठीक है। मेरा दादा कहना शायद पिछले वाले क्वेश्चन में शायद कोई निकाल के ले जाता, किसी और रास्ते से बन जाता था क्वेश्चन, लेकिन अब ठीक है आपको नहीं लगा तो, मतलब मेरे हिसाब से हो जाता वो क्वेश्चन पिछली बार वाला, यहां से ज्यादा आसान था, इस रास्ते से ज्यादा आसान था। ये था ना जो x square d y minus y square d y is equal to two x y d x, ये रास्ते से ज्यादा आसान क्वेश्चन बन रहा था। इस रास्ते से हो जाता है ये वाला क्वेश्चन, आपने किया नहीं किसी ने, नहीं। जैसे इसमें वाई स्क्वायर डी वाई बराबर में x square d y minus का two x y d x, इस वाई स्क्वायर को नीचे ले जाओ, हम्म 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 हो जाएगा क्या?
ये डिफरेंशिएशन ऑफ समथिंग है मेरे हिसाब से, it is differentiation of minus का एक्स स्क्वायर बाई वाई है, वाई स्क्वायर साइलेंट, फिर हम्म माइनस कॉमन लेना, वाई साइलेंट, एक्स स्क्वायर का टू एक्स डी एक्स, सही है, मैं सही सोच रहा हूँ, ठीक है ना। अब आप दोनों साइड इंटीग्रेशन करें, मेरा आंसर आ चुका है, मतलब माइनस का x square y plus c, done. ठीक है, इस पॉइंट को बोलते हैं ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी। ठीक है, ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी ऐसा। ठीक है, शीट का डिस्कशन करूँगा श्योर शॉट, कल आते ही सबसे पहला काम शीट का डिस्कशन करूँगा और नया चैप्टर खोलूँगा, कौन सा कल ही डिसाइड करेंगे। ठीक है, कोई सा भी खोल दूँगा, काम का होगा।